आज हम <clears throat> आज हम डिस्कस करने वाले हैं कमेंट्स के बारे में। सर को मैं thanks करना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए। नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Suman Education hub में। सर का कमेंट्स ये था कि जो सेल्स invoice यानी कि जो वो सेल करते हैं उसके ऊपर ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस यानी कि जो फ्रेट चार्जेस हैं वो अप्लाई करते हैं, जो कि इनडायरेक्ट इनकम के अंडर में आता है, जो हम क्रिएट करते हैं। सेल्स invoice के ऊपर अगर आप फ्रेट चार्जेस अप्लाई करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस अप्लाई करते हैं, तो उसका ग्रुप हम सेलेक्ट करते हैं इनडायरेक्ट इनकम, यानी कि वो हमारी इनकम होती है जब हम सेल्स invoice के ऊपर उसको अप्लाई करते हैं। और उसके बाद वो ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस जो है वो कैश में पे करते हैं, जो कि इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर में आता है। तो सही है आपका जो कमेंट्स है वो आपने सही किया है। तो इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि देखिए जब भी आप सेल्स invoice के ऊपर फ्रेट चार्जेस अप्लाई करते हैं या फिर ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस अप्लाई करते हैं, तो वो ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस का बिल आप रिसीव करते हैं transporter से, तो अल्टीमेटली उसको भी आपको एंटर करना होता है। तो एक जगह से आप, अ, transporter की सर्विस लेते हैं और एक जगह से उस सर्विस को सेल करते हैं। तो जब आप सर्विस लेते हैं तो उसको इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में हम बुक करते हैं, और अगर हम अपने सेल्स invoice के ऊपर उसको अप्लाई करते हैं तो उसको हम इनडायरेक्ट इनकम में शो करते हैं। तो इसका यही सॉल्यूशन है कि आप इनवॉइसेस के ऊपर अप्लाई करके पार्टी से ले लीजिए, और जब भी आप transporter को पे करेंगे तो transporter को कैश में पे करते हैं, बैंक से पे करते हैं, किसी भी मोड से अगर आप पे करते हैं तो लेजर सही आपने बोला, सही आपने क्रिएट किया है। अगर आप पे करते हैं तो अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में आएगा, और अगर आप सेल्स invoice के ऊपर लेते हैं तो वो इनडायरेक्ट इनकम के अंडर में आता है। तो इस तरीके से आप मेंटेन कर सकते हैं। सेल्स invoice के ऊपर ले लीजिए, और जो transporter का अगर आप कैश में करते हैं तो कैश में कर दीजिए, invoice रिसीव करते हैं तो invoice के थ्रू कर दीजिए। I hope, ये उम्मीद करती हूँ कि, अ, जो भी मैंने आपको सॉल्यूशन बताया होगा ये सॉल्यूशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल रहा है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, Hindi and English both. Thank you for watching, keep watching.